हेलो इन्वेस्टर्स, आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं GVK power and infrastructure limited के बारे में। GVK power and infra की आज की मार्केट की प्राइस की बात करें तो ये स्टॉक आज हमें इलेवन रुपीज़ पर ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है। और वही बात करें पिछले पाँच दिनों की, तो पिछले पाँच दिनों में स्टॉक ने अराउंड टेन परसेंट के रिटर्न्स दिए। और वही बात करें पिछले छः महीनों की, तो पिछले छः महीनों पर हम नज़र डालोगे तो स्टॉक काफ़ी लंबे समय से एक ही प्राइस रेंज के आसपास घूमते हुए नजर आ रहा है, जो कि इलेवन रुपीज़ के आसपास इसका एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस भी बनते हुए नजर आ रहा है। और जब भी ऐसा अपना रेजिस्टेंस ब्रेकडाउन देगा तो स्टॉक में हमें एक बड़ी रैली देखने को मिलती हुई नजर आएगी। जहाँ पे रिसेंटली कुछ दिनों से आप नोटिस करोगे, जहाँ पे एक तरफ स्टॉक मार्केट हमें कंटिन्यूसली करेक्शन में क्लोज होते हुए नजर आ रहा है, जिसके बावजूद आप नजर डालोगे जितने भी पेनी स्टॉक्स या मिड कैप स्टॉक्स या लार्ज कैप स्टॉक्स पर आप नजर डालोगे तो सभी के सभी हमें रेड में क्लोज होते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन आप GVK power पे नोटिस करोगे तो स्टॉक अभी भी हमें अपना एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जो कि टेन और इलेवन रुपीज़ के आसपास का देखने को मिलता है, उसी प्राइस रेंज के आसपास घूमते हुए नजर आ रहा है, जहाँ से हम ईजिली प्रिडिक्ट कर सकते हैं आने वाले समय में जब भी ऐसे अपना रेजिस्टेंस ब्रेकडाउन देगा तो स्टॉक में हमें एक शॉर्ट टर्म में एक बड़ी रैली देखने को मिलती हुई नजर आएगी, जहाँ से स्टॉक हमें इजीली 15 और 20 रुपीज़ के टारगेट्स बहुत जल्द दिखाते हुए नजर आने वाला है। GVK power and infra की आज की कुछ बड़ी अपडेट्स के ऊपर चर्चा करें, जहाँ पे रिसेंटली आप नजर डालोगे GVK power में काफ़ी लंबे समय से एक अच्छा खासा वॉल्यूम हमें तो ऑलरेडी देखने को मिलते हुए नजर आ रहा है। साथ ही आप नजर डालोगे, जैसे कि आपको मेरे पुराने वीडियोस में भी बोला था, इंडिया में जो पावर कंजप्शन है डे बाय डे काफ़ी तेज़ी से बढ़ते हुए नजर आ रहा है। जहाँ पे आपको मेरे पुराने वीडियोस में बताया भी था, जहाँ पे फेब्रुवरी मंथ जो कि एक लीप मंथ होता है, वहाँ पे भी हमें जो पावर कंजप्शन की डिमांड है वो अराउंड सेवन परसेंट से राइज होती हुई नजर आती है। साथ ही आप मार्च के मंथ में अराउंड एट परसेंट से राइज होते हुए नजर आती है। और साथ ही आप अप्रैल मंथ की बात करें तो ये पावर की जो डिमांड है यहाँ पे और तेज़ी से बढ़ती हुई नजर है। जहाँ पे अप्रैल मंथ की बात करें, जहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो लेटेस्ट पावर कंजप्शन के ऊपर डेटा रिलीज किया, जहाँ पे आप नजर डालोगे power consumption increase by 11% to 144.25 billion units in April. तो ये ऐसे कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स हैं जिससे हम इजीली प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि आने वाले समय में जितने भी एनर्जी सेक्टर के स्टॉक्स है और पावर सेक्टर के स्टॉक्स है उन सभी में हमें अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिलती हुई नजर आएगी। क्योंकि जैसे जैसे इंडिया में जो पावर कंजम्पशन की डिमांड बढ़ती हुई नजर आएगी, तब तब जितने भी एनर्जी सेक्टर और पावर सेक्टर के स्टॉक्स है उन सभी में भी हमें एक अच्छी खासी रैली देखने को मिलती हुई नजर आएगी। साथ ही आप नजर डालो रिसेंटली और GVK power का जो सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है वो ये है इसका गवर्नमेंट का साथ, क्योंकि आप नज़र डालोगे जो पंजाब गवर्नमेंट ने रिसेंटली इसको टेक ओवर किया था, जिस वजह से हम एक सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है GVK power का, जिससे हम इजीली प्रिडिक्ट कर सकते हैं आने वाले समय में GVK power हमें एक मल्टी बैगर रिटर्न्स देते हुए नजर आएगा, क्योंकि इसको एक गवर्नमेंट का सपोर्ट मिलते हुए नजर आ रहा है और आने वाले समय में गवर्नमेंट की तरफ से इसको काफ़ी बड़े बड़े ऑर्डर्स भी मिलते हुए नजर आ सकते हैं। क्योंकि अब अभी तो नजर डालते हो पिछले तीन महीने से डे बाय डे या डे मंथ बाय मंथ भी आप देखोगे तो इंडिया में पावर कंजम्पशन की डिमांड काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज होते हुए नजर आ रही है और आने वाले कुछ महीनों में ये डिमांड और भी तेज़ी से इंक्रीज होते हुए नजर आने वाली है।
और जैसे कि मैंने आपको बताया, आने वाले समय में GVK power आपको एक मल्टी बैग रिटर्न्स देते हुए नजर आएगा, क्योंकि इसके पीछे जो दो मेन रीजन है वो आप नजर डालोगे। फिलहाल आप जितने भी एनर्जी सेक्टर और पावर सेक्टर के स्टॉक्स पे आप नजर डालोगे तो सभी के सभी ओवर वैल्यू होते हुए नजर आ चुके हैं। लेकिन अभी भी आप नजर डालो GVK power का, जो कि पावर सेक्टर का पेनी स्टॉक है, जो अभी भी हमें काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यू प्राइस और अभी भी हम देखा है तो काफ़ी डिस्काउंटेड प्राइस पे मिलता है, जिसको गवर्नमेंट का अच्छा खासा सपोर्ट मिलते हुए नजर आ रहा है। तो फिलहाल देखा जाए तो रतन इंडिया पावर जो जो जिस जो भी इसी सेक्टर में काम करते हुए नजर आता है, और दूसरा है GVK power, ये दो ऐसे पेनी स्टॉक है जो अभी तक हमें काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यू प्राइस पे मिल रहा है। जहाँ पे रिसेंटली आप नजर डालोगे रतन इंडिया पावर, उसमें भी हमें कोई ऐसी बड़ी अपडेट देखने को नहीं मिली, लेकिन वो स्टॉक में भी हमें कंटिन्यूसली अपर सर्किट लगते हुए नजर आ रहा है। तो अभी भी मौका है GVK power में, आप अभी भी जो फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं वो अभी भी कर सकता है, क्योंकि अभी भी स्टॉक हमें काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यू प्राइस और जो इसके फंडामेंटल है वो डे बाय डे काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हुए नजर आए। जहाँ पे क्वार्टर थ्री के रिजल्ट पर भी आप नजर डालो तो कंपनी ने एक अच्छा थोड़ा बहुत लॉस भी हमें देखने को मिली, लेकिन साथ ही जो कंपनी की ऑर्डर बुक और साथ ही जो कंपनी का नेट रेवेन्यू वो काफ़ी तेज़ी से हमें इंक्रीज होते हुए नजर आया था, जो कि काफ़ी बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है। और साथ ही आप नजर डालो अभी तक हमें स्टॉक में कोई ऐसी बड़ी अपडेट देखने को नहीं मिली, उसके बावजूद जो स्टॉक में एक कंटिन्यूसली एक अपर सर्किट लगी है। तो अभी तक क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स भी बहुत जल्द आने वाले कुछ दिनों में इसके रिलीज होने वाले, तो हम इजीली प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हुए नजर आ रहे हैं। और क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स में अगर कंपनी एक बार लॉस से प्रॉफिट में आ जाती है तो स्टॉक हमें ईजिली यहाँ से 20 और 25 और 30 के टारगेट्स भी बहुत जल्द शॉर्ट टर्म में दिखाती हुई नजर आने वाली है GVK power. GVK power के कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स की बात करें तो इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न पे आप नजर डालोगे तो प्रमोटर के पास ऑलरेडी अच्छी खासी होल्डिंग हमें देखने को मिली। साथ ही आप क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स पर नजर डालोगे तो जो एफ ने और नंबर ऑफ एफ और एफ इन्वेस्टर्स और आई इन्वेस्टर्स ने सभी ने अपनी होल्डिंग यहाँ पे इंक्रीज की थी। जहाँ पे एफ आई पे आप नज़र डालो zero point fifty two percent से zero point eighty five percent की अपनी होल्डिंग इंक्रीज की थी। साथ ही आप नज़र डालोगे एफ पी आई और एफ I आई पे तो उन्होंने भी यहाँ पे अपनी होल्डिंग 16 से 20 की थी। साथ ही आप नज़र डालोगे इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स पे तो उन्होंने भी अपनी होल्डिंग यहाँ पे zero point zero one percent से इंक्रीज करके one point thirty four percent की की थी क्वार्टर थ्री के रिजल्ट में। तो ये कुछ ऐसे पॉजिटिव पॉइंट्स है और ये बड़े बड़े इन्वेस्टर्स है जो फॉरेन इन्वेस्टर्स तभी अपनी होल्डिंग इंक्रीज करते हैं जब उनको पता रहता है कि आने वाले समय में ये स्टॉक और भी बढ़िया यहाँ पे करते हुए नजर आएगा। तो ये काफ़ी बड़ा एक पॉजिटिव पॉइंट है जिससे हम इजीली प्रिडिक्ट कर सकते हैं आने वाले समय में स्टॉक में हमें एक बड़ी रैली देखने को मिलती हुई नजर आएगी। और जैसे कि मैंने आपको रिसेंटली बताया क्वार्टर फोर का रिजल्ट GVK power के लिए यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हुए नजर आ रहा है। तो आज के लिए बस इतना ही। GVK power में जैसे ही कोई लेटेस्ट अपडेट या जैसे कोई लेटेस्ट न्यूज़ होगी तो आपको हमारे चैनल पे सबसे पहले वीडियो देखने को मिलेगी। और जैसे ही स्टॉक के क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स भी अनाउंस होते हैं तो मैं डेफिनेटली उस पर एक वीडियो बनाऊंगा। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते अगले वीडियो में। Thank you.